नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। legal dictation की सीरीज़ में ये शायद सोलहवां वीडियो अपलोड होने वाला है। playlist में आप लोग चेक कर लीजिएगा और मैं थंबनेल में अपडेट कर दूंगा। तो रेडी हो जाइए, 435 वर्ड्स होंगे इस डिक्टेशन में। रेडी? अभियोजन पक्ष को अभियुक्त गण के विरुद्ध लगाए गए आरोपों को संदेह से परे साबित करना है। अभियोजन पक्ष ने अपने कथानक को साबित करने के लिए कुल तीन साक्षी पी डब्ल्यू एक वादी मुकदमा रामू कुमार, पी डब्ल्यू दो रामदेव एवं पी डब्ल्यू थ्री कविता देवी को परीक्षित कराया है। पी डब्ल्यू एक वादी मुकदमा राम कुमार ने अपने मुख्य परीक्षा में यह बयान दिया है कि घटना आज से करीब पाँच वर्ष पूर्व समय करीब छः बजे शाम की है। अभियुक्त गण दिनेश कुमार यादव, विनोद कुमार यादव व रामप्रसाद पाल ने न तो उसे और न ही उसकी पत्नी बबीता देवी को मारे पीटे थे और न ही गाली गलौज कर जान से मारने की धमकी दिए थे और न ही जाति सूचक गाली देकर अपमानित किए थे। भीड़ में वह मोटरसाइकिल से जा रहा था कि अचानक मोटरसाइकिल गिर जाने से उसे व उसकी पत्नी बबीता को चोट आई थी। भीड़ भाड़ अधिक होने के कारण किसने उसी बाइक को धक्का मारा था, उसे नहीं देख पाया। लोगों के कहने पर अभियुक्त गणों का नाम उसने लिखा दिया था। इस साक्षी ने तहरीर फोटो प्रति प्रदर्श क एक पर अपने हस्ताक्षर को साबित किया है। साक्षी पी डब्ल्यू एक को अभियोजन के आग्रह पर न्यायालय द्वारा पक्षद्रोही घोषित किया गया और अभियोजन को जिरह की अनुमति दी गई, जिसमें इस साक्षी ने धारा एक सौ इकसठ दंड प्रक्रिया संहिता में दिए गए अपने बयान को इनकार किया और यह बयान दिया कि इस तरह का कोई बयान उसने किसी पुलिस वाले को नहीं दिया था। अगर किसी ने लिख दिया है तो वह उसकी कोई वजह नहीं बता सकता है। इस साक्षी ने आगे बयान दिया है कि यह कहना गलत है कि मुलजिमानों से मिल जाने के कारण आज अदालत में सही बात नहीं बता रहा है और झूठा बयान दे रहा है। पीडब्ल्यू दो रामदेव ने अपने मुख्य परीक्षा में यह बयान दिया है कि घटना आज से करीब तीन वर्ष पूर्व छह बजे शाम की है। शाम को बाइक भिड़ने के विवाद को लेकर अज्ञात लोगों द्वारा वादी मुकदमा राम कुमार व उसकी पत्नी बबीता देवी को मारे पीटे, गाली गलौज किए व जान से मारने की धमकी दिए एवं जाति सूचक शब्दों से अपमानित किए। अभियुक्तगण दिनेश कुमार, विनोद कुमार व राम प्रसाद पाल ने वादी मुकदमा राम कुमार को व उसी पत्नी बबीता देवी को उसके सामने न तो मारे पीटे थे और न ही गाली गलौज व अपमानित कर जाने से मारने की धमकी दिए थे। उसने कोई प्रकरण नहीं देखा। साक्षी सहदेव की मृत्यु दो वर्ष पूर्व हो चुकी है। डिक्टेशन की स्पीड में उतार चढ़ाव है, वो जानबूझकर किया गया है। डिक्टेशन की भाषा में थोड़ा आ, आपको ऑकवर्ड लग सकता है। उसके पीछे कारण यह है कि जिस मैटर से मैं बोल रहा हूँ वह ऑलरेडी ऐसा ही टाइप है, ठीक। तो उसके लिए आप लोग परेशान ना हो, जैसा बोला गया आप वैसा लिखिए और वैसा ही मिलाइए, ठीक। आपको अगर जो है दिक्कत महसूस होती है अकेले लिखने में तो आप अपने फ्रेंड के साथ लिखा करिए और लिखने के बाद दोनों लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ा करिए और एक दूसरे की गलतियाँ बताया करिए, उन पर आप मार्किंग किया करिए और उन वर्ड्स को नोट करके प्रैक्टिस किया करिए और फिर दोनों लोग दोबारा से पढ़ने की कोशिश करिए। इससे एक तो प्रतिस्पर्धा बनी होती है, साथ में आपको अपनी गलतियाँ जब कोई सामने से बता रहा होता है तो आपको महसूस होता है कि हाँ ये गलती हमने की है, ये गलती मैंने फिर से की है। जब वो दो तीन बार आपको पॉइंट आउट करेगा तो आपको लगेगा कि नहीं ये वाकई मेरी बहुत बड़ी गलती है। अदरवाइज़ आप जब खुद से मिलाते हैं या फिर इम्प्रूवमेंट देखना चाहते हैं तो आपको उतना सही से समझ में नहीं आता, एनालिसिस नहीं कर पाएंगे आप, ठीक। तो ये मेरा एक सुझाव है, माने या ना माने या आपके ऊपर है।
तो इसी के साथ यह वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चूँकि इस सीरीज़ को मैं धीरे धीरे आगे बढ़ाऊंगा और आपको एडिटोरियल्स के वीडियोस रेगुलर अपडेट अपडेट किए जा रहे हैं चैनल पे, आप उनको ज़रूर देखें। ठीक, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि आप नए हैं। That's all, thank you.